जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का राजस्थान के सबसे लोकप्रिय चैनल Study Exam Academy पर। राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती को लेकर आज हुई हाईकोर्ट में सुनवाई। आपको बता दें कि राजस्थान पुलिस कांस्टेबल भर्ती हाईकोर्ट में गई हुई थी कि इसका जो परिणाम है वो जिले वाइज जारी नहीं होकर बल्कि ऑल राजस्थान का एक ही रिजल्ट जारी हो। इसके अलावा राजस्थान के तीन ऐसे जिले हैं जिनमें पाँच गुना यहाँ पर विद्यार्थियों को पास नहीं किया गया था, GRP Ajmer, बूंदी, राजसमन्द, वहाँ पर उसको भी लेकर आज सुनवाई हुई थी। तो बड़ी अपडेट आपके लिए एडवोकेट गोवर्धन सिंह की आप देख सकते हैं। राजस्थान सिपाही भर्ती राज्यवार परिणाम जारी करने का एकल पीठ का निर्णय हाईकोर्ट की खंडपीठ द्वारा खारिज कर दिया गया है। यानी जो राज्यवार जो परिणाम जारी होता है ऑल स्टेट का, उसकी जो याचिका थी उसको अब खारिज कर दिया गया है। अब जो परिणाम है वो जिलेवार ही जारी होगा, जैसे पहले हो रहा था वैसे ही होने वाला है। अभी आपकी जो मेरिट है वो डिस्ट्रिक्ट वाइज ही बनने वाली है, जैसा कि फिजिकल पहले हो चुका है। आपको यहाँ पर बता दें कि राजस्थान सिपाही भर्ती राज्यवार परिणाम जारी करने का एकल पीठ का निर्णय हाईकोर्ट की खंडपीठ द्वारा खारिज। अब जिलेवार ही बनेगी मेरिट, जैसे पहले बनती आ रही है। इसके अलावा तो तीन जिले हैं, GRP Ajmer, राजसमन्द और जो बूंदी, जिनका पाँच गुना विद्यार्थियों को पास नहीं किया गया था, जिसको लेकर इनका अभी तक फिजिकल तक नहीं हुआ है। तो इनकी जो सुनवाई है उसको आज टाल दिया गया है, यानी इनकी सुनवाई अगली तिथि को होगी। जैसे ही सुनवाई होगी हमारे टेलीग्राम ग्रुप में, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, उसमें डाल दी जाएगी। इसलिए टेलीग्राम ग्रुप से आप जुड़ जाएं यदि नए हो तो, और पल पल की आपको अपडेट वहां पर मिलती रहती है।